तो दोस्तों आप सबको पता होगा कि भारत के द्वारा South Korean company Hanwha Defence से करीबन सौ के नाइन वज्र आर्टिलरियों को अपने आर्मी के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए खरीदा गया है। इवन इन आर्टिलरियों के परफॉर्मेंस को देखते हुए और इसे हाई ऑल्टीट्यूड में टेस्ट करने के बाद अब रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि इंडियन आर्मी एडिशनल करीबन और ऐसे दो सौ आर्टिलरियों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा रख रहा है। मतलब भारत की तरफ से और दो सौ ऐसे आर्टिलरियों को खरीदा जा सकता है। मतलब अगर एडिशनल के नाइन वज्र आर्टिलरियों का ऑर्डर प्लेस किया जाता है तो कुल मिला के भारत के पास तीन सौ self propel K nine howitzer होगा। पर क्या आप लोगों को पता है कि साउथ कोरिया की तरफ से के नाइन थंडर के डेवलपमेंट के अलावा इसके साथ साथ K ten A R V मतलब एमुनेशन रिसप्लाई व्हीकलों को भी डेवलप किया गया था ताकि इसका इस्तेमाल एकत्रित रूप में किया जा सके। पर भारत की तरफ से साउथ कोरिया से सिर्फ के नाइन वज्र को ही परचेस किया गया, जबकि K ten A R V को भारत ने नहीं खरीदा। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ये K ten A R V असल में क्या है, इसका काम क्या है और भारत के द्वारा इसे क्यों नहीं खरीदा गया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों इंडियन आर्मी के आर्टिलरी के बेड़े को अगर देखा जाए तो भारत के पास करीबन पांच regiment K nine Vajra self propel howitzer है और दोस्तों यहाँ पे हर एक रेजिमेंट में करीबन अठारह आर्टिलरीज होता है, जबकि दो एडिशनल रिजर्व यूनिट में होता है। मतलब एक रेजिमेंट का स्ट्रेंथ करीबन बीस का होता है और ऐसे में अगर पांच रेजिमेंट को एकत्रित किया जाए तो ये संख्या करीबन सौ होता है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के द्वारा ये जो के नाइन वज्र आर्टिलरियों को खरीदा गया था यह असल में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में भारत में ही निर्माण किया गया था और भारत में इसके निर्माण का काम एल एंड टी कंपनी के द्वारा किया गया, जिसका गुजरात स्थित प्लांट में ही इन आर्टिलरियों को निर्माण किया गया। दोस्तों भारत के द्वारा इन आर्टिलरियों को बेसिकली पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में खास करके पंजाब और राजस्थान के सेमी डेजर्ट में ही तैनात करने के लिए खरीदा गया था। दोस्तों इवन अगर एल एंड टी कंपनी के परफॉर्मेंस को देखा जाए तो कंपनी के द्वारा भी टाइम से पहले इन आर्टिलरियों को इंडियन आर्मी को डिलीवर किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक एल एंड टी कंपनी ने अपना सौवां आर्टिलरी को समय से पहले मतलब पिछले साल के फरवरी महीने में ही इंडियन आर्मी को डिलीवर कर चुका है। जबकि दोस्तों इन आर्टिलरियों के परफॉर्मेंस को देखते हुए यह भी खबर आया था कि इंडियन आर्मी के द्वारा करीबन और चालीस ऐसे सेल्फ प्रोपेल हाउइट्जरों को खरीदा जाएगा, पर इसके ऊपर क्या काम हुआ और कितने हद तक बात चला इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। दोस्तों जब इन एल एंड टी कंपनी के तरफ से के नाइन वज्र आर्टिलरियों को इंडियन आर्मी को सप्लाई किया जा रहा था, उस दरमियान चाइना और भारत के बीच में भी लद्दाख रीजन में एक तरीके का झड़प शुरू हुआ और इस सिचुएशन को देखते हुए ही भारत के द्वारा इन आर्टिलरियों का डिप्लॉयमेंट लद्दाख रीजन में किया गया और लद्दाख रीजन में आर्टिलरियों के परफॉर्मेंस को देखते हुए और इंडियन आर्मी के आवश्यकताओं को देखते हुए इन चालीस एडिशनल आर्टिलरियों को खरीदने का बात उठाया गया। इवन दोस्तों ये चालीस आर्टिलरी मतलब इंडियन आर्मी अपने बेड़े में दो और एडिशनल रेजिमेंट को शामिल करना चाहता था। दोस्तों इन आर्टिलरियों के अगर लद्दाख में डिप्लॉयमेंट के बात को देखा जाए तो यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इससे पहले इसका टेस्ट भी हुआ और टेस्ट से पहले आर्टिलरियों में कुछ तब्दीली भी किया गया, जैसे कि एल एंड टी कंपनी के द्वारा आर्टिलरी में रेंज टेबल और इसके सॉफ्टवेयर गाइडेंस सिस्टम को बदला गया ताकि ये हाई ऑल्टीट्यूड में खास करके माउंटेन टेरेन में बारीकी से निशाना लगा के टारगेट को तबाह कर सके, जबकि दूसरी तरफ माउंटेन टेरेन और हाई ऑल्टीट्यूड में स्मूथली ऑपरेट करने के लिए इवन इसके कोल्ड टेम्परेचर में भी ऑपरेशन में कोई दिक्कत ना आए, इसके लिए भी एल एंड टी कंपनी ने आर्टिलरियों में तब्दीली किया। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अधिक आवश्यकता और इसके बेहतरीन परफॉर्मेंस को देखते हुए ही शायद चालीस आर्टिलरियों के जगह में इंडियन आर्मी अब दो सौ आर्टिलरियों को खरीदना चाहता है। मतलब अब दो एडिशनल रेजिमेंट नहीं बल्कि दस रेजिमेंट को इंडियन आर्मी में जोड़ा जाएगा। माना जा रहा है कि ये डील करीब करीब दस हजार करोड़ रुपया का हो सकता है, जिसके ऊपर हस्ताक्षर साल दो हज़ार बाईस में गुजरात में आयोजित डिफेंस एक्सपो के दरमियान हो सकता है। दोस्तों इस बार डिफेंस एक्सपो गुजरात में आयोजित किया गया और वो भी मार्च दस से लेकर मार्च तेरह तक चलेगा। पर दोस्तों इन सभी में कभी भी K ten A R V मतलब एमुनेशन रिसप्लाई व्हीकल का चर्चा नहीं हुआ। Basically K ten A R V K nine Thunder के ही बेस पे निर्माण किया गया एक एमुनेशन रिसप्लाई व्हीकल है जो कि के नाइन थंडर के साथ ही ऑपरेट होता है। दोस्तों K ten A R V और के नाइन थंडर को अगर देखा जाए तो लगभग दोनों देखने में एक ही जैसा है और दोनों में लगभग एक ही तरीके का कंपोनेंटों का इस्तेमाल हुआ है, चाहे वो इसके चैसिस हो या फिर इसके प्रोटेक्शन हो। Even K ten A R V तो के नाइन थंडर के जैसे ही सेम लेवल के प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करता है। दोस्तों ये जो K ten A R V है इसका वजन करीबन सैंतालीस टन है और ये के नाइन वज्र के लिए या फिर कहे तो के नाइन थंडर के लिए बैटलफील्ड में एमुनेशन को कैरी कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक एक K ten A R V करीबन एक सौ चार सेल्स मतलब एक सौ पचपन मिलीमीटर बाई बावन कैलिबर के आर्टिलरी एमुनेशनों को कैरी कर सकता है। इवन इसके अलावा पाँच सौ चालीस यूनिट चार्जेस को भी कैरी कर सकता है। और K ten A R V vehicle को ऑपरेट करने के लिए सिर्फ तीन क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें एक लोडर होते हैं जो कि अकेले ही अपने बलबूते पे फुल्ली ऑटोमेटेड कंट्रोल सिस्टम के सहारे एमुनेशन के रीसप्लाई कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो K ten A R V है ये मैक्सिमम बारह राउंड पर मिनट के रफ्तार से एमुनेशन रिसप्लाई कर सकता है, जबकि इसे फुल्ली लोड करने के लिए सिर्फ सैंतीस मिनट का समय लगता है और इसे फुल्ली एम्प्टी करने के लिए सिर्फ अट्ठाईस मिनट का समय लगता है। और इसमें हाई लेवल प्रोटेक्शन होने के कारण दुश्मन के ताबड़तोड़ हमले के दरमियान भी इन व्हीकलों का इस्तेमाल बैटलफील्ड में किया सकता है और बैटलफील्ड से बाहर आके के नाइन थंडर को रिसप्लाई के K ten A R V के लिए रिसप्लाई पोजीशन तक जाने का भी आवश्यकता नहीं होगा। दोस्तों ये जो K ten A R V है ये के नाइन थंडर आर्टिलरियों के ऑपरेशन को और इफेक्टिव बनाता है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो ये दुनिया का पहला ऑटोमेटेड रोबोटिक एमुनेशन कैरियर भी है। K ten A R V के कॉन्सेप्ट को सैमसंग एरोस्पेस इंडस्ट्री के द्वारा साल नाइनटीन नाइंटी एट में एक कॉन्सेप्ट के तहत सामने लाया गया था, जबकि इसके ऊपर काम फरवरी महीना साल दो हज़ार दो में शुरू हुआ, वो भी सैमसंग कंपनी के तरफ से। पहली बार साउथ कोरियन आर्मी के द्वारा साल दो हज़ार पाँच में डिसाइड किया गया कि के नाइन के साथ K ten A R V को भी परचेस किया जाएगा, जबकि साल दो हज़ार छह में पहली बार सैमसंग कंपनी के तरफ से ही इन आर्टिलरियों के रिसप्लाई व्हीकलों को रोल आउट किया गया। और दोस्तों तब से लेके अब तक जिन भी देशों के द्वारा के नाइन सेल्फ प्रोपेल हाउइट्जरों को खरीदा गया है उनके तरफ से K ten A R V को भी खरीदा गया है। और ऑन एन एवरेज देखा जाए तो हर दो K nine self propelled howitzer के साथ एक K ten A R V के आवश्यकता भी होता है। पर भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके तरफ से सौ के आसपास के नाइन थंडर आर्टिलरियों को खरीदने के डिसीजन के बावजूद अब तक एक भी K ten A R V व्हीकलों को नहीं खरीदा गया। इवन जो दो सौ additional K nine self propelled हाउइट्जरों को खरीदने का इरादा बनाया गया है, इनमें अब तक ये भी चर्चा में नहीं आया है कि कोई भी ए आर वी व्हीकल होगा कि नहीं। पर एक्सपेक्ट हम करते हैं कि जल्द ही के नाइन थंडर के ऑपरेशनल एबिलिटी को और मजबूत करने के लिए आर्मी के तरफ से इस बात को भी सोचा जाए और संभावित ऐसे एमुनिशन रिसप्लाई व्हीकलों को भी परचेज किया जाए। दोस्तों भारत द्वारा साउथ कोरिया से जो के नाइन वज्र आर्टिलरियों को खरीदा गया उसके अगर इतिहास को देखा जाए तो सबसे पहले इसे नाइनटीन नाइंटी नाइन में सर्विस में लाया गया था, जबकि इसके upgraded version K nine A one साल दो हज़ार अठारह में सर्विस में आया। इन आर्टिलरियों का इस्तेमाल भारत और साउथ कोरिया के अलावा Australia, Estonia, Finland, Norway, Poland और टर्की के द्वारा किया जा रहा है। जबकि रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी एक तारीख के दिन इजिप्ट ने भी साउथ कोरिया से इन आर्टिलरियों को खरीदने के लेकर समझौता किया है। दोस्तों इन आर्टिलरियों की अगर क्षमता को देखा जाए तो इसके ओवरऑल वजन करीब करीब सैंतालीस टन है, जबकि इसका लंबाई बारह मीटर और चौड़ाई तीन पॉइंट चार मीटर है। इसका हाइट करीबन दो पॉइंट सात तीन मीटर है और इसमें पांच क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें एक कमांडर, एक ड्राइवर, एक गनर और दो लोडर होते हैं। इसमें कई तरीके के आर्टिलरी शेल्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिनमें M one O seven H E अठारह किलोमीटर रेंज वाले, M five four nine A one H E R A P तीस किलोमीटर रेंज के, K three one zero B B D P I C M thirty six kilometre range के, K three zero seven B B H E forty kilometre range के और K three one five H E R A P सबसे अधिक रेंज मतलब चौवन किलोमीटर रेंज वाले एमुनिशन है। इसमें आर्मर के रूप में M I L one two five six zero H armour steel का इस्तेमाल किया गया है और इसमें हथियार के रूप में एक सौ पचपन मिलीमीटर बाई बावन कैलिबर के आर्टिलरी कैनन के अलावा बारह पॉइंट सात मिलीमीटर के K six heavy machine gun भी है। इसमें इंजन के रूप में एस टी एक्स इंजन मतलब S T X M T U M T eighty eight one K five hundred engine का इस्तेमाल किया गया है, जो एट सिलेंडर वाले वाटर कूल्ड डीजल इंजन है, जिसका क्षमता करीबन एक हजार हॉर्स पावर है। और दोस्तों ये एक ऐसा सेल्फ प्रोपेल हाउइट्जर है जो बिना रिफ्यूल के तीन सौ साठ किलोमीटर तक चल सकता है और इसका मैक्सिमम रफ्तार सड़सठ किलोमीटर पर आवर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।